पे सारे क्वेश्चन को देखेंगे और इन सारे क्वेश्चन को जो इंपॉर्टेंट आपको लगता है ज़रूर उन्हें नोट कर लेंगे, है ना। तो यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन में देखेंगे और अंडरलाइन किया हुआ यहाँ पे जो दिख रहा है वही आपका इडियम है, उसी इडियम का आपको यहाँ पे अर्थ बताना है। फोर यहाँ पे ऑप्शन यहाँ पे दिख दिख रहे होंगे, एग्जाम में आपको इसी तरह के क्वेश्चन दिखेंगे, आपको यहाँ पे फाइंड आउट करने का आंसर क्या होगा। ठीक, under a cloud, under a cloud के बाद अगर बात कर रहे हैं, ठीक है, अंडर अ क्लाउड, तो एक वर्ड यहाँ पे देखने से लग रहा है कि एक तो सबसे पहले यहाँ पे अगर स्टेटमेंट पढ़ते हैं कि for his alleged involvement in espionage he is under a cloud this day, ठीक है। अब यहाँ पे देख रहे हैं कि एलिग्ड इन्वॉल्वमेंट एस्पियोनेज, ये तीनों वर्ड कहीं ना कहीं आपको चीज़ें बताइए। एस्पियोनेज मतलब सबको पता है कि जासूसी की बात हो रही है, और एलिग्ड मीन्स कि कथित तौर पे उसका जो इन्वॉल्वमेंट था जासूसी में वो क्या है, in this day he is under a cloud. Under under a cloud का सेंस में यहाँ पे जो होगा अर्थ जो होगा यहाँ पे अंडर क्लाउड मीन्स कि एक सस्पेंस बना रहता है, क्योंकि अगर आप यहाँ पे एस्पियोनेज की बात करते हैं तो ये जासूसी इसका मतलब होता है, और जासूसी में हमेशा क्या होता है, सस्पेंस बना रहता है। एक वर्ड आपने देखा एस्पियोनेज जिसका मतलब होता है जासूसी, और उससे यहाँ पे पता चलेगा अंडर क्लाउड का मतलब मीन्स कि वो चीज़ जो कि बादल के अंदर छिपा हुआ है, एक जासूस, एक गुप्त, एक सस्पिशियस चीज़ होती है, ठीक है। तो चीज़ें अगर यहाँ पे देख रहे हैं कि निगेटिव सेंस में अगर बात हो रहा है तो यहाँ पे इंजॉय के सेंस में नहीं होगा। एक्सपीरियंसिंग क्लाउडी वेदर, अब देखिए क्लाउडी वेदर की बात हो रही है, यहाँ पे क्लाउड की बात हो रही है, तो ऐसा नहीं कि क्लाउड के बाद अगर हम कर रहे हैं, क्लाउड मीन्स बादल होता है, बादल मीन्स वेदर के सेंस में अगर हम यूज़ करते हैं तो अब यहाँ पे वही ट्रिक मैं बताने हूँ कि जो भी चीज़ें रिलेट करे यहाँ पे वो वो जो चीज़ दिया है वो वर्ड से रिलेटेड आपके ऑप्शन नहीं होंगे, जो वर्ड दिया है उससे रिलेटेड आपके ऑप्शन कभी भी 90% नहीं होते हैं। तो अगर यहाँ पे देखें क्लाउड, यहाँ भी है क्लाउड, क्लाउड क्लाउडी वेदर, ये भी अगर इस तरह के आए वो भी नहीं। अंडर ऑब्जर्वेशन, तो यहाँ पे ऑब्जर्वेशन की बात नहीं हो रही है, यहाँ पे बात हो रही है जासूसी में हमेशा सस्पेंस होता है, ठीक है, मीन्स कि सी नंबर ऑप्शन होंगे यहाँ पे। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, we have appeal to him again and again, there is no use flogging a dead horse now. यहाँ पे जो अंडरलाइन किया गया है इसका मतलब आपको बताना है। पहले तो यहाँ पे जान लीजिए फ्लॉगिंग, अगर कुछ वर्ड आपको पते हैं तो इससे भी बहुत मदद मिलती है, ठीक है। फ्लॉगिंग का मतलब था कोरे की मार, कोरे की मार का मतलब है कि अब यहाँ पे देख रहे हैं कि एक डेड हॉर्स है, अब मरा हुआ घोड़ा को अगर कोरे मारेंगे तो क्या कोई फ़र्क पड़ना है, कुछ नहीं पड़ना है, वो क्या है एक वेस्टिंग टाइम है, एक यूजलेस एफर्ट है। तो आंसर जो होगा डी नंबर ऑप्शन होगा, है ना। चलिए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि we should not look down upon the wretch of earth. Look down upon, look down upon का मतलब होता है तिरस्कार करना, तिरस्कार करना या निंदा करना, ठीक है, निंदा जैसी वर्ड यहाँ पे यूज़ होता है। तो यहाँ पे एक फ्रेज़ है, ठीक है, ये क्या अपने आप में एक फ्रेज़ है, तो फ्रेज़ आप अगर आपको याद है तब आप इसे देखते चुटकियों में आप आंसर कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे वो ट्रिक अप्लाई नहीं कर पाएंगे, यहाँ पे वो ट्रिक अप्लाई नहीं कर पाएंगे क्योंकि सीधा सीधा फ्रेज दिया गया और फ्रेज का आपको नॉलेज होना चाहिए तभी आप कर पाएंगे, है ना। तो यहाँ पे we should not look down upon, ठीक है, तो एक तरह से यहाँ पे हिदायत दी जा रही है किस सेंस में भाई, लुक डाउन अपॉन मीन्स कि तिरस्कार के सेंस में, किसका, तो भाई जो अर्थ के बारे में बात हो रहा है। तो आ-, आंसर जो होगा हेट इंटेंसली, इंटेंसली नहीं होगा, सिम्पैथाइज भी नहीं होगा, यहाँ पे we indifferent to भी नहीं होगा, बल्कि जो आंसर होगा regard with contempt. Regard with contempt का मतलब होता है तिरस्कार या निंदनीय, ठीक है। तो यहाँ पे निगेटिव सेंस में था, यहाँ पे सिम्पैथाइज नहीं होगा, सिम्पैथी जिसे कहते हैं, सिम सिम्पैथाइज के सेंस में नहीं होगा, हेट इंटेंसली नहीं होगा, इंडिफरेंट टू नहीं होगा, ठीक है, डी नंबर ऑप्शन हो गया। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे कि because of his misbehaviour he is found to face the music. अब यहाँ पे देख सकते हैं because of, because of his misbehaviour, negative sense है, निगेटिव सेंस है यहाँ, he is found of face the music. तो यहाँ पे गेट फिनिश से जैसे कोई यहाँ पर मतलब निकलता है, ठीक है, फील सॉरी के सेंस में भी यहाँ मतलब नहीं निकलता है, क्योंकि यहाँ पे उसकी मिसबिहेवियर थी इसलिए he is found face music. Face music का मतलब यहाँ पे होगा अर्थ, इसका आंसर होगा, ठीक, इसका आंसर होगा गेट रेप्रीमेंडेड। रेप्रीमेंडेड का मतलब निंदा करना, ठीक है, निंदा करना या निंदा किया गया, क्योंकि उसकी बिहेवियर अच्छी नहीं थी इसलिए उसे निंदा का सामना करना पड़ा, तिरस्कार का सामना करना पड़ा। फेस the music का मतलब होता है फेस मतलब सामना करना। अब म्यूज़िक का सेंस में यहाँ पे कोई पॉजिटिव सेंस की बात नहीं हो रही थी, ठीक है। चलिए, तो म्यूज़िक से रिलेटेड मैंने बताया था ट्रिक, ट्रिक ये था कि अगर वो वर्ड जो यहाँ पे रहे उससे रिलेटेड तो यहाँ पे होता नहीं, तो म्यूज़िक से रिलेटेड म्यूज़िक का बात तो होगा नहीं, तो सीधे आप एलिमिनेट कर देंगे। तो कम से कम चार ऑप्शन में से दो एक तो एलिमिनेट हो जाएंगे, उसके बाद आपको आंसर करना काफ़ी आसान और आसान हो जाएंगे, है ना। चलिए नेक्स्ट क्या है भाई, the working of factory was disrupted, ठीक, on account of token strike by the workers.
अब यहाँ पे क्या होगा भाई, डिस्टर्प्टेड का मतलब होता है बाधित। जो वर्किंग ऑफ द फैक्ट्री की बात हो रही थी वो डिस्टर्प्टेड किया हो गया, क्यों हो गया? On account of token strike. Token strike by the workers. तो टोकन स्ट्राइक का मतलब होता है क्या, ध्यान रखिएगा, टोकन स्ट्राइक का मतलब टोटल स्ट्राइक की बात नहीं होगी यहाँ पे, ठीक है। टोटल अगर स्ट्राइक हो जाएगा तो फैक्ट्री की जो वर्किंग जो कंडीशन है वो ख़राब हो जाएगी, है ना। डिस्टर्प्टेड मतलब बाधित करना, बाधित मतलब जैसे कुछ समय के लिए इस चीज़ होता है, तो कुछ समय के लिए अगर बाधित करने की बात करते हैं तो यहाँ पे short strike held as warning, जो यहाँ पे टोकन स्ट्राइक करने का मतलब था, स्ट्राइक तो हुई है लेकिन एक छोटी स्ट्राइक हुई, किस सेंस में, एक वार्निंग देने के सेंस में हुई है। तो वर्कर क्या किए, जो स्ट्राइक किए एक वार्निंग के सेंस में किए हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे जो होगा टोकन स्ट्राइक का मतलब होता है short strike held as warning. चलिए अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। By opposing his approval I feel fall of him. देखिए हो रहा है अपोजिंग की बात हो रही है, अपोजिंग मतलब निगेटिव सेंस में बात हो रहा है, ठीक है, निगेटिव सेंस की बातें हो रही है यहाँ पे, अपोजिंग का मतलब निगेटिव सेंस में बातें हो रही है, ठीक है, और वहाँ पे अप्रूवल की बात हो रही है। तो by opposing his approval I feel fall of him means क्या, क्वारल विद नहीं होगा, अग्रीड विद नहीं होगा, या फील अनॉयड विद होगा, बल्कि ध्यान रखिएगा निगेटिव सेंस से पॉजिटिव सेंस की बात होती नहीं है। अब ऐसा नहीं कि आप अगर किसी का अप्रूवल करने लगते हो तो यहाँ पे, यहाँ पे फील की बात हो रही है, फील की बात हो रही है, तो यहाँ पे आप क्वारल कर नहीं रहे हैं, ठीक है, did not agree with, फिर से मैं बताया कि अग्री सेंस में हो नहीं रहा है, बल्कि फील्ड अनॉयड विद, फील के सेंस में हो रहा है ना, फील के सेंस में फील अनॉयड विद होगा, बी नंबर यहाँ पे ऑप्शन होगा। चलिए नेक्स्ट है, those who work by fits and starts seldom show good results, ठीक है, इसका मतलब ये होता है fit and starts, fit and starts का मतलब होता है, अगर आगे सेंटेंस पढ़ते हैं दोज हू वर्क, अगर यहाँ पे किसी वर्ड को आप रखते हैं कि दोज हू वर्क इरेगुलरली, ठीक है, irregularly seldom show good result, अगर जो, अ, व्यक्ति अगर रेगुलर काम नहीं करता है ठीक से, तो वो कभी-कभी या कभी ऐसा होगा कि वो सही रिजल्ट दिखाए, ठीक है। तो बाय फिट्स एंड स्टार्ट का मतलब होता क्या है, ध्यान रखिएगा, इसका मतलब होता है इररेगुलरली, ठीक है, रेगुलरली की बात नहीं हो रहा है, बाय फिट एंड स्टार्ट्स का मतलब होता है irregularly seldom show good result, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्या है भाई कि the new manager thought that he would give employees enough rope. Enough, enough rope का मतलब होता है कि मीन्स कि पहले तो छोटी सी रस्सी थी, एक मतलब समझिएगा यहाँ पे एक छोटे सेंस में होता एक उसमें क्या है इनफ ऐड हो गया, ऐड हो गया मीन्स कि क्या यहाँ पे आपको क्या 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 है, यहाँ पे एनफ मीन्स कि फ्रीडम दिया गया है। मैनेजर जो है, जो मैनेज करता है वो एम्प्लॉय को क्या किया भाई, एक फ्रीडम दिया है for the first six month, six month के लिए, after which he would check the work done by himself, ताकि वो खुद से वो चेक कर सके वहाँ का काम कैसा हो रहा है, मीन्स कि मैनेज जो कर रहे हैं वो जो मीन्स कि जो वर्कर काम कर रहे हैं सही से कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो उन्हें चलो भाई फर्स्ट जो है सिक्स मंथ के लिए मैं आपको छूट देता हूँ, फ्रीडम देता हूँ, फिर देखता हूँ कि भाई रिजल्ट क्या आने वाला है, है ना। तो मैनी डायरेक्टिव्स या ऑर्डर्स के सेंस में नहीं होगा, सफिशियंट सफिशियंट एडवाइस के सेंस में नहीं होगा, मैनेजर किसी को एडवाइस नहीं कर रहा है, यहाँ पे मटेरियल नहीं दे रहा, बल्कि एनफ फ्रीडम फॉर एक्शन, ठीक है, आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि he was all at sea when he began his new job. He was all happy when he began his new job, खुश हो गए या फिर सैड हो गए या पजल्ड हो गए या डिफरेंट हो गए, मीन्स कि पजल्ड हो गए। एट सी का मतलब होता है puzzled. He was all puzzled when he began his new job. जब उसे न्यू जॉब मिली तो भाई सभी अचंभित हो गए, ठीक है, सभी क्या हो गए, अचंभित हो गए, मीन्स कि आश्चर्यचकित हो गए। एट सी का मतलब होता है पजल्ड, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा, he was all at sea when he began his new job. तो न्यू जॉब जैसे ही मिलता है तो यहाँ पे क्या होता है, पजल्ड हो जाते हैं। पजल मतलब आपको समझ, मतलब किसी भी चीज़ में एक पजल्ड हो जाना, उलझ जाना। एट सी मीन्स का मतलब आप सोच भी नहीं सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है क्या कि the sweeping statement by the boss leave the conscientious workers disgusted, ठीक है। Sweeping statement by the boss left the conscientious, conscientious का मतलब जो होता है यहाँ पे मीनिंग पहले ये लिख लीजिए, इसका मतलब होता है ईमानदार, ईमानदार, कंसाइंसस का मतलब होता है ईमानदार की बात हो रही है। तो यहाँ पे हो रही स्वीपिंग स्टेटमेंट। स्टेटमेंट कैसा है भाई, स्वीपिंग मीन्स कि बहारता हुआ जैसा, मीन्स का कोई उसका कोई वैल्यू है खास नहीं, मीन्स कि एक तरह से कह सकते हैं जनरल स्टेटमेंट ये होगा, ठीक है, एक जनरल स्टेटमेंट की तरह यहाँ पे बताया गया है। नेक्स्ट है कि his promotion on his cards. His cards अगर एक तरह से अगर सेंस में देखा जाए, एक कार्ड से उसमें अगर कोई उसे नोटिस मिल गया है प्रमोशन के सेंस में, तो ये डेफिनेट हो जाता है, डेफिनेट हो जाता है, ठीक है। अगर आपको ओरली बता दिया गया बॉस के द्वारा कि भाई प्रमोशन आपकी कर दी जाएगी, ये डेफिनेट नहीं है। लेकिन अगर आपको लेटर में ये बता के दे दिया जाता है, मेंशन करके दे दिया दे दिया जाता है आपको लेटर कि प्रमोशन आपकी मिली, वो डेफिनेट हो जाता है, ठीक है, सर्टेन हो जाता है, निश्चित हो जाता है। ऑन द कार्ड मीन्स कि निश्चित। नेक्स्ट है कि she rejected his proposal of marriage point blank. Point blank का मतलब एब्रप्टली नहीं, ब्रीफली नहीं, पॉइंट नहीं, बल्कि directly. She rejected his proposal of marriage directly, ठीक है, पॉइंट ब्लैंक का मतलब होता है डायरेक्टली।
अचानक नहीं, एब्रप्टली का मतलब होता है अचानक, अचानक के सेंस में नहीं होगा। नेक्स्ट है कि have you given up the idea of accepting the new assignment. Give up, give up का मतलब होता है छोड़ देना, छोड़ देना या त्याग देना, त्याग देना, ठीक है। तो उसका अर्थ जो सही मायने में अर्थ देता है, गिव अप का मतलब होता है अबैंडेंट, ठीक है, पोस्टपोन नहीं, अमेंड नहीं, अडॉप्ट नहीं, ठीक। चलिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि Caesar was done to the done to death by the conspirators. Caesar के बारे में बताया जा रहा है कि done to death, done to death का मतलब मर्डर के सेंस में होता है, ठीक है। कॉन्स्पिरेटर के द्वारा, जो षड्यंत्रकारी थे उनके द्वारा क्या कर दिया गया, डन टू डेथ मतलब अटैक नहीं, एलिमिनेटेड नहीं, रिमूव नहीं, बल्कि मर्डर कर दिया गया, उनकी हत्या कर दी। चलिए नेक्स्ट है if you rub him wrong way he is bound to react. अब आप यहाँ पे समझेंगे अगर आप किसी को रॉन्ग वे में रब करते हैं तो रिएक्ट करेगा भाई कि आप अपने हद में रहें, ठीक है। तो यहाँ पे रब हिम रॉन्ग वे का मतलब होता है अनॉय हिम, किसी को आप इस तरह से तंग करते हैं तो, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ये चीज़ें यहाँ निगेटिव सेंस की बात हो रही है और ये देख रहे हैं यहाँ पे इनकरेज पॉजिटिव सेंस में, फ्लैटेड पॉजिटिव सेंस के सेंस में तो होगा नहीं, और एब्यूज हिम निगेटिव सेंस में तो होता है लेकिन यहाँ पे गाली के सेंस में होगा नहीं। चलिए अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The failure of crops in, in successive years put the farmers in a tight corner. Failure of crops successive year, लगातार साल, हर साल अगर फसल की अगर उपज अच्छी ना हो, फसल नहीं उगे, ठीक है, वर्षा ना हो तो क्या होगा ऐसे में स्थिति में? अगर हर साल आपकी जो फसल बर्बाद होती है तो ऐसे में किसान को क्या कर देता है भाई, देखिए in a tight corner, corner के सेंस में कोना, किसी रूम के कोने के सेंस की बात नहीं हो रहा है, कोई जगह के फील्ड के बारे में बात नहीं हो रहा है, घास के मैदान के बारे में नहीं बात हो रहा, बल्कि उन्हें क्या कर देता है, एक डिफ़िकल्ट सिचुएशन में लाकर खड़ा कर देता है ना भाई। जब आपका जो यहाँ पे जो फार्मर है उनके अगर क्रॉप्स लगातार हर साल फेल हो जाए तो सिचुएशन डिफ़िकल्ट हो जाता है, है ना। ध्यान रखिएगा, इन अ टाइट कॉर्नर का मतलब in a difficult situation. Next है कि the effort to trace the culprit was a gold was a wild goose chase. यहाँ पे बात हो रही है कल्प्रिट को, दोषी जो है, अगर एफर्ट किया जा रहा है उन्हें ट्रेस करने का, तो ये क्या है भाई, बिल्ड गूज केस। बिल्ड मतलब कोई आप जंगली गूज को पीछे पड़ते हैं तो उसका मतलब क्या होता है, एक तरह का कोई आइडियल सीकिंग नहीं, पॉजिटिव सेंस की बातें नहीं है ये, ठीक है, ये होगा नहीं। जेन्युइन एफर्ट भी नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि पॉजिटिव सेंस कहीं ना कहीं है। फ्रूटफुल हंटिंग, ये हंटिंग जैसा यहाँ पे कोई बातें नहीं हो रही, बल्कि यहाँ पे कोई कल्प्रिट दोषी की बात हो रही है। यहाँ पे बात होगा यहाँ पे फर्टाइल सर्च। फर्टाइल सर्च का मतलब होता है, फर्टाइल का मतलब होता है भाई व्यर्थ वाला, ठीक है, व्यर्थ का, चलिए नेक्स्ट है कि the story does not hold water. Story की बात हो रही है, स्टोरी के सेंस में स्टोरी पर कभी भी स्टोरी पर बिलीव नहीं किया जा सकता है, ठीक है। स्टोरी एक तरह का फिक्सस होता है, काल्पनिक होता है, तो बस कैन not be believed इसका सही आंसर होगा, ठीक है। अप्रिसिएशन जैसे कोई वर्ड नहीं होगा यहाँ पे इसके साथ, रिक्वायरमेंट, रिक्वायरमेंट के सेंस में नहीं होगा, कैन not be valued के सेंस में, बल्कि बिलीव्ड के सेंस में होगा, है ना। एक वर्ड दिखा यहाँ पे स्टोरी, बस आप बिलीव के सेंस में आप टिक करें और आगे बढ़ें। चलिए नेक्स्ट क्या है भाई, Raj could not pay the bill, Raj could not pay the bill so he asked the owner to put it on the cuff. On the cuff का मतलब होगा यहाँ पे ऑन क्रेडिट। मीन्स कि अगर आप कई बार ऐसे होते दुकान पे आप गए, सामान खरीद लिया, आप पैसे नहीं पे करते और कई बार उसके दुकान से सामान लाते हैं, तो दोनों के बीच में एक अंडरस्टैंडिंग बनी होती है, तब आप क्या करते हैं, ठीक है, आप जो भी दुकान के जो मालिक होते हैं जहाँ से आप दुकान से सामान लेते हैं उसको आप क्या कहते हैं, भैया आप खाते में लिख लो, ठीक है, खाते में लिख लो, उधार में लिख लो, है ना, उधारी के सेंस में या खाते में, जमा खाते में लिख लो। तो यहाँ पे वही सेंस हो रहा है कि जो है आप ओनर को कह रहे हैं भाई आप इसे खाते में लिख लेना, अगले मंथ में मैं दे दूंगा, ठीक है, इस के सेंस में यहाँ पे होगा। नेक्स्ट है कि his statement is out and out a lie, ठीक है, जो उसका स्टेटमेंट है वो क्या है, झूठा तो है लेकिन कैसा, आउट तो है और भी out, out out out, means कि पूरा का पूरा ये झूठा है, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि the luxury car that they bought turn out to be a white elephant. White elephant मतलब क्या भाई कि जो नई लग्जरी कार उन्होंने खरीद के लाया वो कैसा दिख रहा है भाई, वाइट एलिफेंट जैसा, मीन्स कि कॉस्टली या ट्रबलसम पोजीशन, ठीक है। आते नेक्स्ट क्वेश्चन में, if you are fair and square, if you are fair and square in your work you will definitely prosper. अगर आप यहाँ पे बात हो रही है अगर आप वर्क करते हैं डेफिनेटली तो आप सुख एंड समृद्धि पाते हैं। कैसे काम करेंगे, फेयर एंड स्क्वायर, तो फेयर एंड स्क्वायर का मतलब ऑनेस्ट काम करेंगे, ठीक है, ऑनेस्ट काम करेंगे तभी तो, है ना। चलिए नेक्स्ट है कि there is no love lost between two any two neighbouring countries in the world, no love lost. तो नो लव लॉस्ट का मतलब यहाँ पे होगा not on good terms between two neighbour neighbouring countries, ठीक है। तो नो लव लॉस्ट का मतलब होगा not on good terms. Next है they have the heavy downpour, the heavy downpour played havoc in the coastal area. Havoc का मतलब होता है भाई तबाही, ठीक है, तबाही। अब यहाँ पे काफ़ी मूसलाधार बारिश हुई है तो कोस्टल एरिया में क्या कर दिया है, तबाही मचा दिया, मीन्स कि काउज डिस्ट्रक्शन, ठीक है। प्लेड हैवक का मतलब होता है काउज डिस्ट्रक्शन।
चलिए और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन में फटाफट देख लेते हैं, जहाँ पे 25 यहाँ पे इडियम के जो क्वेश्चन थे उसका लास्ट क्वेश्चन है, ठीक। लास्ट क्वेश्चन है कि to have a green thumb means. अब देखिए यहाँ पे ग्रीन थंब की बात किया गया है, तो ग्रीन थंब मैंने भी बताया था कोई भी वर्ड उससे रिलेटेड नहीं होगा। ऐसे नहीं कि green tattoo on the thumb, thumb से रिलेटेड फिर से वर्ड आ गया, ये होगा नहीं, ठीक। On nails are printed green, अब थंब और थंब में नाखून, ठीक है, थंब में नाखून एक कहीं ना कहीं एक फिंगर के सेंस में दे रहा है, तो सेम रिलेशन है, नहीं होगा। वन इज आर्टिस्टिक, अब ऐसा नहीं कि आप ग्रीन कलर से कर देते एक आर्टिस्ट की बातें यहाँ पे बताई जा रही है, ऐसा सेंस में नहीं होगा। तो आंसर क्या होगा भाई, to have a natural interest in gardening. आप अगर यहाँ पे थंब की बात हो रही है, ग्रीन के सेंस में होगा, तब आप इससे पता चलता है कि आप नेचुरल इंटरेस्ट रखते हैं गार्डनिंग करने में। तो गाइज़ कैसी लगी ये वीडियो हमें कमेंट कर कुछ ज़रूर बता बताना, ठीक है। और आप इसके लिए आप टेलीग्राम ऐप को डाउनलोड कर लें। टेलीग्राम ऐप में वहाँ पे इसका।